गुरू गोविन दोव खड़े काके लागूं पाएं बलेहारी गुरू आपने गोविन दियो बताएं इस दोए में संत कवीर ने गुरू तथा गोविन यानि की भगवान की तुलना की है वे कहते हैं यदि गुरू और गोविन साथ खड़े हों तो किसके पैच होना उत्तम है ऐसे में गुरू के ही समक्ष शीष जुकाना चाहिए क्योंकि वही होते हैं जो भगवान से शिष का परिचे कराते हैं और शिष को भगवान की किर्पा का सौभागे दिलाते हैं भगवान की महिमा का पाथ कौन पढ़ाएगा यही कारण है कि गोविन से पहले गुरू के समक्ष शीष जुकाना चाहिए